ला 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 ला। चोरी नहीं है मजा हाय। भुम चिक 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 भुम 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 चिक। आ जाइए भाई साहेब फटाफट से, come on everybody. Praveen Chaudhary यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से वापस से वापस से तहे दिल से नमस्कारम। Good evening guys, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. कैसे हो सर आप? एकदम तूफान तूफान तूफान। देखो आया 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 तूफान। Good evening guys, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening sir. आज बहुत जल्दी जल्दी नहीं मेरे भाई, टाइम पे बोल सकते हैं, जल्दी नहीं आए, टाइम पे आ गए, बस ऐसा है, राइट। चलिए sir, good evening guys, very good evening to all of you. Sir कैसे हो सर? एकदम बढ़िया मेरे भाई, एकदम बढ़िया। लव फ्रॉम टाइटन। वाह, अबे धरती पे बोझ हो गए क्या तुम जो टाइटन से प्यार भेज रहे हो? मजाक कर रहा हूं, दिल पे मत ले लेना। Good evening guys, very good evening to all of you. नमस्कार सर जी, नमस्कार मेरे भाई, नमस्कार मेरे भाई, आ जाइए। Love from executive sir Aanchal Mishra, love you too, love you too बेटा, love you too. Sir black में मस्त लग रहे हो, thank you so much Sinchan, love you too guys, love you too. आ जाइए, क्या हाल सर? एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया। आलोक यादव सर मस्त वाली रिविजन हो रही है। सर क्या आप चाय पी के आए हो? यस, चाय पी के आया हूं मैं। आइए आ जाइए, आ भी जाइए, जल्दी से आइए। आय हाय आय हाय आय हाय, come on everybody. Love from Nashik, love you too बेटा। Love from Kolkata, love from Bihar, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। Ananya Dutta, thank you so much dear, love you too, love you too बेटा। चलिए भाई साहेब, सर आज फिट लग रहे हो। हाँ बेटा, आज मैं चार किलो अपना मांस निकाल के फेंक दिया, सॉरी चर्बी निकाल के फेंक दी, इसलिए मैं आपको फिट लग रहा हूं, <laughs> है ना? हाँ जी, ऐसा ही कुछ है, लगा लीजिए। ओके भाई साहेब, तो बिना टाइम को वेस्ट किए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे अगले वाले चैप्टर के बारे में, जो कि है चैप्टर नंबर आपका कौन सा, तीसरे वाला, राइट। नाम क्या है? इंडिया का बजट मेरे भाई। इसमें काफी सारी बातें जो है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पे इस चैप्टर को बहुत ही ध्यान से और इत्मीनान से सुनिएगा, समझिएगा और पढ़िएगा, राइट। सबसे पहली बात, अगर मैं यहाँ पे कुछ ओवरव्यू के बारे में बात करूं तो गौर कीजिएगा मेरे भाई कि सर अगर बोले हम इंडिया का सबसे पहले बजट के बारे में बात करें, भाई, भाई साहब ये बहुत ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे दो बातें आपको लिखी गई है। पहला है इंडिया का बजट और दूसरा है इंडिपेंडेंट इंडिया का बजट। ध्यान से, इंडिया का पहला बजट और दूसरा है इंडिपेंडेंट इंडिया का पहला बजट। सर हमारी कंट्री 1947 में आजाद जरूर हुई थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसी दिन पैदा हुई थी, पैदा बहुत पहले से हो चुकी है। भारत की बात अगर आप करोगे ना तो इसका जो इतिहास है सर, ये रामायण महाभारत इतना पुराना इतिहास जो है वो बोले आज तक चले आ रहा है। अगर बात करेंगे तो, तो हमारी कंट्री में जो सबसे पहले बजट बनाया गया था ये बना था बोले ब्रिटिश इंडिया कंपनी के टाइम पर, राइट। कब बना था भाई साहब? बोले 18 फरवरी 1869 की बात है। यानी कि ये लगा लो कि 14 फरवरी को जो उस टाइम पे निब्बे निब्बियों का दिन बना होगा उसके 4 दिन के बाद में 18 ऑफ फरवरी 1869 को। लेकिन अगर मैं आजाद इंडिया के बजट के पहले बजट के बारे में बात करूंगा तो ये बोले 26 नवंबर 1947 को बनाया गया था। कब बनाया गया था? 26 नवंबर 1947 को, ठीक है। चलिए सर, अगर बोले मैं बजट के बारे में बात करूंगा तो कोई जमाना हुआ करता था जब बजट जो सिर्फ इंग्लिश में आया करता था। कब तक? 1955 तक। मतलब भाई साहब आजाद होने के बाद भी 1947 से लेकर 1955 तक अगर बात करोगे तो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में बजट आता था। लेकिन अगर मैं 1955 के बाद से लेकर अभी तक की बात करूंगा तो इंग्लिश में तो आता ही आता है, लेकिन साथ में हिंदी में भी बजट को क्या किया जाता है, पेश करने की बात जो है वो यहां पे करी जाती है। लेकिन यह ध्यान रखिएगा कि ईयर 2000 तक, भाई साहेब इतने साल, तकरीबन तिरपन साल की बात अगर आप यहां पे करोगे तो शाम को 5 बजे बजट जो उसको अनाउंस किया जाता है। लेकिन उसके बाद में अगर अब बात की जाए तो 2001 से लेकर आज तक सुबह 11 बजे आपका बजट जो है वो अनाउंस कर दिया जाता है। सर कौन से दिन किया जाता है, तो ये भी ध्यान से सुनिएगा। बोले सर 2017 तक की बात अगर आप करोगे तो फरवरी महीने का जो आखिरी वर्किंग डे हुआ करता था, कौन सा डे? वर्किंग डे। मतलब, मतलब ये कि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कि आपका अगर ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी है, 28 फरवरी, ठीक है, अगर ये दिन बोले आपका क्या है, संडे है, अगर ऐसा कुछ यहां पे रहा तो आखिरी वर्किंग डे कौन सा हो जाएगा, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब हो जाएगा भाई साहब। तो 27 फेब को जो बजट था वो क्या किया जाता था, प्रेजेंट किया जाता, अगर ऐसा हुआ तो, अदरवाइज 28 फरवरी को। और अगर मैं आफ्टर 2017 के बारे में बात करूंगा तो फरवरी महीने के पहले ही वीक में फर्स्ट वर्किंग डे को ही, फर्स्ट वर्किंग डे को ही, यानी कि भाई साहब अगर फर्स्ट ऑफ फरवरी को संडे रहा तो ऐसे केस में सेकंड ऑफ फेब को क्या कर दिया जाएगा, आपका बजट जो होगा उसको बोले पेश कर दिया जाएगा। कब? सुबह 11 बजे। कौन से लैंग्वेज में? इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोल ठीक है सर, बहुत ही बढ़िया। आगे लेकिन इसके अलावा और बातों को ध्यान रखिएगा कि अगर मैं यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में बात करूं तो बोले भाई साहब एक स्टेटमेंट होता है जिसे कहा जाता है एनुअल फाइनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, साल भर का पैसे के हिसाब किताब का स्टेटमेंट। सर पैसे के हिसाब किताब का मतलब है, मतलब कितना पैसा इनकम के तौर पे आने वाला है और कितना पैसा एक्सपेंस के तौर पे जाने वाला है। कहां से? सर गवर्नमेंट से। ये ध्यान रखिएगा, यहां पे हम पूरी इकोनॉमी की बात नहीं कर रहे, यहां हम सरकार की बात कर रहे हैं।
या हम सरकार के बजट की बात कर रहे हैं। जब आप पूरे कंट्री की इकोनॉमी के बारे में बात करोगे ना तो उसमें तो हम लोग भी आते हैं, हाउस होल्ड भी आता है, प्रोड्यूसर भी आता है। क्या उसकी बात कर रहे हैं क्या? नहीं सर, उसकी बात नहीं कर रहे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये बहुत ध्यान से सर बोले to be presented by the government to the parliament about estimate receipts and the expenditure and it should be divided into three parts. जो आपका एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगा डिफाइन किया गया आर्टिकल नंबर 112 के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल नंबर 112 में डिफाइन किया गया है और इसको बोले तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया। सर तीन पार्ट्स कौन से कौन से? एक आपका होता है जिसे कहा, कहा जाता है सीएफआई, ध्यान से आप इसका बोले अगर मैं यहां पे शॉर्ट फॉर्म की बात करूंगा तो नाम क्या है? CFI, consolidated fund of India, हमारे देश का सीएफआई। ये लगा लीजिए कि सरकार के पास में जितना भी पैसा आता है वो यहां पे जाता है और सरकार अगले साल जो भी खर्चा करने वाली होगी उसके लिए जो पैसा निकाला जाएगा वो यहीं से निकाला जाएगा। जो पैसा आएगा इसी के अंदर आएगा, जो पैसा निकाला जाएगा वो बोले यहीं से ही बाहर जो है वो निकाला जाएगा। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोले ठीक है साहब, बहुत ही बढ़िया। चलिए, now it is the most important of all the government fund, all the revenue raised, money borrowed, जो भी पैसा आया होगा किसी भी तौर से, चाहे वो सरकार ने कमाया होगा, चाहे वो सरकार ने पाया होगा, चाहे वो सरकार ने उधार के तौर पे लिया होगा, और जितना भी लोन रिसीव हुआ होगा पूरा का पूरा पैसा कहां जाता है? सीएफआई के अंदर जाता है। और सर सरकार को जितना भी पैसा खर्च करने का होता है वो भी कहां से निकलेगा? वो भी बोले इसी फंड में से लिया जाएगा। हालांकि उसका एक प्रोसीजर रहेगा, क्या प्रोसीजर होगा उसके बारे में बात जो वो अपन करेंगे, लेकिन यहां पे और बातें ध्यान दीजिएगा। क्या सर इसके अलावा एक और फंड होता है जिसे कहा जाता है कंटिजेंसी फंड। मतलब सर बोले इसको हिंदी में अगर आप नाम दोगे ना तो हिंदी में नाम दे दीजिएगा आपदा, कठिनाई। कठिनाई अगर आ जाती है, आपदा अगर आ जाती है, जैसे कहीं पे बाढ़ आ गई, कहीं पे बादल फट गया, कहीं पे सुनामी आ गई, कहीं पे भूकंप आ गया और कहीं पे कोविड आ गया, राइट। उसके वजह से अगर मान लीजिए कुछ एक्स्ट्रा का पैसा जो है वो बोले अगर अपने को खर्च करना पड़ता है तो यहां से पैसा जो उसको विड्रॉ किया जा सकता है। लेकिन ये कंटिजेंसी फंड जो आपका रहेगा ना, इसको हमेशा भरा हुआ रखना चाहिए, ऐसा बोले आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर गलती से यहां से कुछ पैसा निकाला गया होगा तो अगली बार सीएफआई में से पैसा निकाल के वापस यहां पे डालना पड़ेगा। और सर इस फंड में से कितना पैसा भाई साहब, बोले 500 करोड़ रुपया अगर बोले आपको यूज करने का होगा तो प्रेसिडेंट की परमिशन से आप यहां पे क्या कर पाओगे, 500 करोड़ रुपया जो है वो बोले आप यहां पे यूज कर सकते हो कभी भी इन बिटवीन साल खत्म होने के पहले पहले, ठीक है। चलिए, लेकिन अगर आपदा आई तो ही, नॉट अदरवाइज। अगला यहां पे आता है पब्लिक अकाउंट। सर ये क्या होता है? <clears throat> सर ये एक ऐसा अकाउंट है जिसके बेसिकली अगर नाम दिया जाए ना तो जनता का अकाउंट कहा जा सकता है। मतलब सर जो भी जो, जो भी लोगों का पीएफ का पैसा होगा, जो भी लोगों का पीपीएफ का पैसा होगा, जो भी लोगों का रिटायरमेंट बेनिफिट का पैसा होगा, वो सारा का सारा पैसा जो है वो बोले यहां पे जमा किया जाता है। और ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, माना कि इस अकाउंट को मेंटेन करती है आपकी सरकार, लेकिन सरकार ये पैसे को जब चाहे जैसे चाहे जहां चाहे वो खर्च नहीं कर सकती। तो सर ऐसा लगा लीजिएगा कि ये पैसा है किसी और का और इसकी देखभाल करने की जिम्मेदारी जो दी गई सरकार को, ठीक है। जैसे ही कोई भी भैया, कोई भी अंकल, कोई भी दादा अगर क्या हो जाता है, रिटायर हो जाता है, तो यहां पे उसके नाम का जितना भी पैसा जमा होगा ना, वो पूरा का पूरा पैसा उस बंदे को क्या करना पड़ेगा, वापस देना पड़ेगा, वो भी ब्याज के साथ, सूद समेत वो पैसा जो होगा ये बोले आपको यहां पे क्या करना पड़ेगा, वापस करना पड़ेगा। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोले ठीक है साहब, चलिए। लेकिन इसके बाद में ध्यान से सुनिएगा सर, बोले अगर आपको सीएफआई में से पैसा निकालने का है तो हर साल क्या होता है, सबसे पहले पार्लियामेंट में डिमांड फॉर द ग्रांट जो है वो रखी जाती है। क्या रखी जाएगी? Demand for the grant. Demand मतलब मेरे को दो, मेरे को दो, जो इच्छे जो इच्छे जो इच्छे, क्या चाहिए? पैसा, grant. Got the point? Sir बोले हर एक सरकार जो कि बोले अलग अलग स्टेट्स की होंगी, अलग अलग यूनियन टेरिटरी की होंगी, वो क्या करेंगे, वो बोले अपने साल भर में कितना पैसा खर्च करने वाले हैं, आने वाले साल में कितना पैसा खर्च करने वाले हैं, उसका जो हिसाब किताब होगा वो बोले यहां पे आपको क्या करना होगा, सबमिट करना होगा, ठीक है। फिर उसके बाद में पार्लियामेंट में बहस होगी। बहस इस बात की होगी कि भाई साहेब अगर मान लीजिए पंजाब सरकार कहती कि हमें तो साल भर में अट्ठारह हजार करोड़ रुपया जो है ये चाहिए, तो क्या उसको ये पैसा दिया जाना चाहिए? क्या ये जो पैसा यहां पे मांगा जा रहा है ये जस्टिफाइड है? गॉट द पॉइंट. इसके ऊपर अगर बोले एप्रोप्रिएशन बिल प्रस्ताव जो अगर ये पास हो जाता है, यानी कि अगर मेजोरिटी लोगों ने पार्लियामेंट में हां बोल दिया कि हां ठीक है ठीक है ठीक है इसको दे दो बोले इतना पैसा, तो ऐसे केस में जो पैसा रहेगा वो आपको दे दिया जाएगा, अदरवाइज ये पैसा आपको यहां पे नहीं मिलेगा। ये समझ में आया क्या मेरे भाई? जल्दी से बता दो, जल्दी से फटाफट से बता दीजिएगा, फटाफट से बता दीजिएगा, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। Tell me fast, tell me fast. Shagun Gupta ले बेटा मैं दिखाता हूं। ला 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 रिपोर्ट ही कर दे सीधा उठा के। हैप्पी शगुन बेटा। सर पॉलिटिशियन का सैलरी सीएफआई से ही दिया जाता है। अरे भैया <laughs> सरकार के द्वारा जो कुछ भी किया जाता है सब सीएफआई से दिया जाता है। सर ये आर्टिकल किसका है? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का बेटा, मैंने पूरा बताया आपको पहले ही। मैंने कहा आर्टिकल नंबर 112 जो आपका होगा उसके अंदर आपकी जो बातें करी गई हैं वो करी गई किसके बारे में? एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में। आर्टिकल नंबर 113 जो है वो बात करता है किसके बारे में? डिमांड फॉर ग्रांट के बारे में। और एक और रह गया कौन सा? आर्टिकल नंबर 110। बेटा आर्टिकल नंबर 110 के बारे में ना एक बार ध्यान रखना, के पॉप का है, where is the K pop? K pop K pop K pop K pop और इरेन येगर, ले बेटा तू भी जा, बाय बाय, सीधा रिपोर्ट।
बाय बाय टाटा। कहाँ है के पॉप, कहाँ है? C S C S Rohan, के पॉप को उठा के बाहर करो जल्दी। ओके भाई साहेब, चलिए भाई साहेब लेट अस मूव अहेड, बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अगले वाले पॉइंट के बारे में, राइट। हाँ जी सर, सब बोले फाइनेंशियल बिल। एक बात ध्यान रखना, जहां पे आपको फाइनेंशियल, फाइनेंशियल बिल जो है ये लिखा हुआ मिला, वहां पे आप एक वर्ड को सर्च कर लेना, नाम क्या है, टैक्स। अगर आपको किसी भी लाइन में टैक्स लिखा हुआ मिल जाए ना भाई साहब, सीधा टिक कर देना कौन सा बिल, फाइनेंस वाला बिल। ये आज मतलब मेरे से आप रामबाण ले लो, सीधी सीधी बात, नो बकवास। Understood the point. चलिए सर, क्या कहा गया, फाइनेंस बिल जो है वो एक टाइप का मनी बिल है। ये ऐसा प्रपोजल है सरकार के द्वारा कि भाई साहब क्या हमें कोई नए टैक्सेस जो है वो लगाए जाने चाहिए, क्या हमें एग्जिस्टिंग वाले जो टैक्स स्ट्रक्चर वगैरह होगा उसको मॉडिफाई करना चाहिए, उसको बोले चेंज करना चाहिए क्या, तो ये सारी चीजें जो है वो बोले अपने को यहाँ पे करनी पड़ेगी। इसे क्या कहा जाएगा, इसे फाइनेंस बिल का नाम जो है वो यहाँ पे दिया जाएगा, राइट। चलिए सर, अगला पॉइंट यहाँ पे आता है जो कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन स्टेप्स देख लीजिएगा। सर बोले अगर हमारी कंट्री में बजट बनाने की बात की जाए तो उसके लिए क्या-क्या करना पड़ता है। सबसे पहली बात सर बोले सर्कुलर फॉर्म एंड डिटेल्स। पूरे के पूरे कंट्री के अंदर जितने भी लोग रहेंगे, मतलब जनता की बात यहाँ पे नहीं कर रहे हैं हम, यहाँ पे बात कर रहे हैं मिनिस्ट्रीज के बारे में, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स के बारे में, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में, उनके पास में सर्कुलर भेजा जाएगा। भैया आप बताओ कि इस बार हमारे कंट्री में आपके हिसाब से क्या-क्या चीजें जो हैं उनके ऊपर खर्चा ज्यादा किया जाना चाहिए, किस पे खर्चा कम करना चाहिए, कहां से और इनकम जनरेट की जा सकती है, टैक्स का प्रपोजल में ऐसा ऐसा रखने की बात जो है वो कर रहे हैं। फिर इसके बाद में लोग फॉर्म्स को सबमिट करेंगे, डिटेल्स वगैरह जो है वो बोले यहाँ पे क्या किया जाएगा, भेजा जाएगा। फिर डेटा को इकट्ठा किया जाएगा, सारा का सारा कंट्री के अंदर जो डेटा आपका रहेगा, स्टैटिस्टिक्स जो आपका रहेगा, जो रियलिटी के बारे में बता रहा होगा कि भैया कौन से डिपार्टमेंट में, कौन से सेक्टर में, कौन से स्टेट में, कौन से यूटी में कितने रुपए का खर्चा किया जा रहा है, उसका डेटा इकट्ठा होगा। फिर उसके बेसिस पे आपका जो बजट रहेगा उसको यहाँ पे कंपोज किया जाएगा। फिर उसके बेसिस पे जो आपका बजट होगा वो बोले यहाँ पे क्या किया जाएगा, कंपोज किया जाएगा। अंडरस्टूड द पॉइंट, बोले ठीक है साहब। फिर सब बोले बजट पेपर जो उनको प्रिंट किया जाएगा, और फिर उसके बाद में जो आपका बजट होगा उसका पार्लियामेंट के सामने प्रेजेंटेशन जो है वो रखा जाएगा, जो कि आपकी दीदी, हमारी दीदी, सबकी दीदी, क्या नाम उसका, निर्मला सीतारमन जी जो है वो बोले इसको क्या करेंगे, प्रेजेंट करेंगे। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल एक बार देख लीजिएगा। ओके भाई साहब, यहाँ पे ये एक डेटा टाइप में है, इसका फोटो आप अलग से अगर लेना चाहे तो ले सकते हैं, अगर किसी के पास में नहीं होगा तो। क्या है, fiscal deficit scenario of India in the financial year 2022-23, data आ सकता है भाई साहब आपको। रेगुलर क्लास में हमने इस डेटा के बारे में बात नहीं किया था। सर ये डेटा आपके पास में कहां से आया? याद कीजिए कल की क्लास में मैंने आपको ये कहा था कि सर ई बुलेटिन जो आपका है ना, उसके अंदर काफी सारी जो एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की हुई रहती है जो आपके काम की होती है। उसको हम क्या करते हैं, या तो आपके रेगुलर क्लास में, या तो आपके रिवीजन क्लास में, या तो आपके मैराथन क्लास के अंदर, और या तो फिर आपका जो बूस्टर वाला क्लास होगा, और या तो फिर कोई लाइव क्विज होगा या पास एग्जाम का क्वेश्चन जो आपका रहेगा ना, वहां पे इसको क्या कर लिया जाएगा, कवर कर लिया। ये उसका एक एग्जाम्पल है, ये उसका एक एग्जाम्पल है। ये टॉपिक की बात अगर मैं करूंगा तो रेगुलर क्लास में इस टॉपिक के बारे में आपने डिस्कशन नहीं किया है, बट यहां पे अपन कर रहे हैं। डेटा है, एक बार देख लीजिएगा क्या कहता है क्या नहीं कहता है, ठीक है। चलिए सर बोले ईयर 2021 में जो हमारा फिस्कल डेफिसिट था, सर फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, we will talk about that थोड़ी देर के बाद में, लेकिन ध्यान रखिएगा वो कितना है, 9.5% ऑफ जीडीपी, यानी कि हमारे कंट्री की जितनी भी जीडीपी है उसका 9.5% जो है वो हमारा फिस्कल डेफिसिट है। मतलब ये लगा लो कि भाई साहब हमने इतना पैसा जो है वो क्या किया होगा, बोरो किया होगा। यानी कि अगर हमारी जीडीपी 100 करोड़ रुपए की है तो हमने 9.5 सीआर का जो है पैसा उधार लिया होगा, तब जाके हमारा जो पूरा काम है वो प्रॉपर तरीके से हुआ, ठीक है। चलिए, लेकिन 2022 में एस्टिमेशन लगाया गया है कि इट विल बी 6.9%, यानी कि जो फिस्कल डेफिसिट आपका होगा वो कम होने वाला है। और 2023 में और अनुमान लगाया गया है कि जो फिस्कल डेफिसिट आपका होगा वो यहां पे थोड़ा सा और कम हो सकता है, यानी कि 2023 में बोले अगर हम लोगों ने 100 करोड़ रुपए का जीडीपी बोले अगर यहां पे प्रोड्यूस किया होगा तो उसमें से सिर्फ 6.4 सीआर का ही अपन ने क्या लिया होगा, पैसा जो है वो उधार के तौर पे लिया होगा, ताकि बोले हमारे खर्चे जितने भी हुए होंगे उनको मीट किया जा सके। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोले ठीक है सर। चलिए, now states will be allowed fiscal deficit of 4% of the GSDP. Sir ये जीडीपी सुना था, लेकिन ये जीएसडीपी क्या होता है? स्टेट का GDP, gross state domestic product, समझा? जीएसडीपी ग्रॉस स्टेट का डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो आपका होता है उसे कहा जाता है जीएसडीपी। और भाई साहेब अगर मैं फिलहाल की बात करूंगा तो सारे सरकार को यह कहा गया, सारे स्टेट गवर्नमेंट को यह कहा गया है कि आपका जो फिस्कल डेफिसिट होगा, मतलब आपका जो बोरोइंग रहेगा, फिस्कल डेफिसिट इसको बोरोइंग के बराबर की बात मान लो, यानी कि डेफिसिट का मतलब क्या होता है, कमी। भैया जो पैसा तुम्हारे पास में कम पड़ा होगा उस पैसे को भरपाई करने के लिए आप बोले मैक्सिमम 4% का बोरिंग जो है वो कर सकते हो। यानी कि भाई साहब अगर आपने 100 करोड़ रुपए का खर्चा किया, ठीक है, तो कम से कम 96 करोड़ रुपए का आपका इनकम जो है वो भी होना चाहिए। और अगर आपका डेफिसिट है 4 करोड़ रुपए का, तो इसको पूरा करने के लिए आप क्या कर सकते हो, पैसा बोरोइंग के तौर पे, उधार के तौर पे ले सकते हो। ऐसा यहां पे बेसिकली बोला गया। ये समझ में आया क्या भाई साहब? Understood the point? Sir corona के बाद 500 करोड़ से बढ़कर 30,000 करोड़ हो गया क्या? नहीं बेटा, नहीं हो गया। वो तो एक स्कीम लेके आए थे जहां पे 20 लाख करोड़ जो है वो भले यहां पे डिस्ट्रीब्यूट करने की बात की गई थी, वो अलग चीज है, that is not contingent fund है, ये उसकी बात नहीं कर रहा। <clears throat> चलिए भाई साहब, okay, let us move ahead. और अगला पॉइंट, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, एकदम स्लो स्लो पढ़ते, ठीक है। क्या कहता है सर, बोले अगर मैं यहां पे बजट के बारे में बात करूं, बजट हर फैमिली का बजट बनता है, सरकार का भी बजट जो है वो यहां पे बनता है। सर बजट की बात अगर आप करोगे तो ये एक ऐसा स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है of the expected income and expenditure of the government. सरकार के पास में कितना पैसा आने, सरकार के पास, इकोनॉमी नहीं बोला अपन ने, क्योंकि इकोनॉमी में ध्यान रखिएगा तीन लोग कम से कम आते हैं, कौन कौन, हाउस होल्ड आता है, प्रोड्यूसर आता है और सरकार आती है। हम यहां सिर्फ सरकार की बात कर रहे हैं। सरकार के पास अगले साल में कितना पैसा आने वाला है, कितना पैसा जाने वाला है, इसका एक एस्टिमेशन जो रहेगा, एक्सपेक्टेड मतलब एस्टिमेशन जो होगा वो बोले आपका यहां पे बनाया जाता है, उसका जो स्टेटमेंट आपका होगा उसे कहा जाता है क्या, बजट, राइट, ठीक है। दूसरी बात, and on the performance of the previous year also, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। सर बोले हर साल आप क्या बनाने वाले बजट, आपने 22 और 23 का बजट बनाया, आपने 22 और 23 में बताया कि हमें इतने पैसे का रिसिप्ट होने वाला है और इतने पैसे का हम खर्चा करने वाले, बोले ठीक है। लेकिन बोले एक बात बताओ, तुमने कहा था कि 2021-2022 में तुम्हारा रिसिप्ट होगा इतना, कितना किए हो? टैक्स के नाम पे जो तुम रिसिप्ट लेने वाले थे कितना पैसा लिया है और उसमें से कितना पैसा तुमने खर्च किया, उसके बारे में भी बताओ ना भाई। पिछले साल का जो तुमने एस्टिमेशन लगाया था, तुमने कहा था हम इस साल में इतना ही पैसा खर्च करने वाले हैं, बताइए एग्जैक्टली कितना पैसा खर्च किया है और वो पैसा जो खर्च किया है क्या उतना पैसा आपके पास में रेवेन्यू के तौर पे क्रिएट हुआ भी या नहीं हुआ, राइट। तो यहां पे पुराने वाले साल के एक्चुअल्स के बारे में आप बताओगे कि एग्जैक्टली क्या हुआ था और क्या जो आपने सोचा था उसके बराबर के आसपास की चीजें हुई कि नहीं हुई, और अगले साल का आप एस्टिमेशन बताओगे कि भैया अगले साल का आपका प्लानिंग जो है वो क्या है, अगले साल आप क्या करने की बात यहां पे कर रहे हैं, राइट, ठीक है सर। सर बोले बजट दो चीजों को मिला के बनता है। क्या? सबसे पहली बात, पैसा जो सरकार के पास में आने वाला है, रिसिप्ट, इनकम, पैसा जो सरकार के पास में आने वाला है और पैसा जो सरकार के हाथ से जाने वाला है, एक्सपेंडिचर, खर्चा, एक्सपेंस। गॉट द पॉइंट? बोल ठीक है साहब। सर सरकार के पास में पैसा आने का दो जरिया है। पहला क्या है सर? बोले रेवेन्यू रिसिप्ट। अरे रेवेन्यू और रिसिप्ट दोनों का तो एक ही मतलब होता है ना जनरली, यस, लेकिन यहां पे अलग मतलब है सर। यहां पे रेवेन्यू रिसिप्ट का मतलब जो है वो अलग है, ये ध्यान रखिएगा। और सर सरकार के पास में पैसा आने का दो जरिया होता है, एक होता है रेवेन्यू रिसिप्ट और दूसरा होता है कैपिटल रिसिप्ट। सर क्या फर्क है दोनों में, ये बहुत ध्यान से सुनिए। क्या सोचिए एक बार कि अगर गलती से आपके पास में कभी कोई पैसा आता है कब आता है? सर बोले दिवाली आ रही है, घर पे ना रिलेटिव आने वाले हैं, जब घर पे रिलेटिव आएंगे तो कुछ ना कुछ पैसा दे के जाएंगे। अच्छा एक बात बताओ, अगर वो आपको कुछ पैसा दे के गए तो बदले में आपसे कुछ मांगते हैं क्या? बोले नहीं सर, रेवेन्यू रिसिप्ट भैया, बदले में कुछ मांग नहीं रहे, तो पैसा दस रुपए दे के गए पर हाथ में दे के चले गए, बस एंजॉय करो बोले, इसका कोई हिसाब किताब भी नहीं चाहिए। अब वो दस रुपए का आप क्या करते हो क्या नहीं करते हो, हो सकता है कि आपने वो दस रुपए की उन्हीं रिलेटिव के बच्चे के लिए चॉकलेट लाके दे दी, आपकी मर्जी है, ये समझा? तो ये बहुत ध्यान से, क्या सर बोले रेवेन्यू रिसिप्ट ऐसा इनकम जो कि सरकार के पास में आ रहा है जिससे कि कोई सरकार के एसेट्स में या सरकार की किसी लाइबिलिटी के अंदर कोई चेंज नहीं आ रहा है, ना तो सरकार को कोई देना पड़ेगा और ना ही सरकार के ऊपर कोई उधार आ रहा है। ये समझ में आया? हमने ये पैसा, सरकार ने ये पैसा किसी से उधार नहीं मांगा भाई साहब। ऐसा अगर पैसा आता है उसे क्या कहा जाएगा? रेवेन्यू रिसिप्ट का नाम जो है वो दे दिया जाएगा। ये ध्यान से आप, जो पैसा सरकार के पास में आया लेकिन ना ही तो कोई एसेट लेके गया और ना ही कोई लाइबिलिटी क्रिएट करके गया, ये समझा? उसे कहते हैं क्या? Revenue receipt. उल्टा देखो भाई साहब, क्या कैपिटल वाला रिसिप्ट, आपके पास में पैसा आया लेकिन या तो एसेट लेके चला गया, अरे आपको अपना फोन बेचना पड़ गया, एसेट चला गया, और या तो फिर पैसा आपने उधार के तौर पे लिया होगा, मतलब आपके ऊपर लाइबिलिटी जो है वो क्रिएट हो गई। या तो बोले आपके जो एसेट्स हैं वो चले गए और या तो बोले आपके ऊपर लाइबिलिटी जो है वो क्रिएट हो गई। एग्जाम्पल दूं आपको? बोले हाँ सर दीजिए, ध्यान से सुनिए सर। सरकार के पास में एक एसेट था जिसका नाम था इंडियन एयरलाइंस। रिसेंट की बात है भाई साहब। सरकार के पास में एक एसेट था जिसका नाम क्या था? इंडियन एयरलाइंस है। उसने क्या किया, इस इंडियन एयरलाइंस को किसे बेच दिया? टाटा को बेच दिया। पैसा आया क्या? यस सर, पैसा आया, लेकिन एसेट चला गया। ओहो। या फिर दूसरा, सरकार ने क्या किया होगा, कहीं पे पैसा वैसा बोरो किया होगा, लाइबिलिटी क्रिएट हो गई। ये समझा? तो ये ध्यान रखिएगा, अगर बोले कैपिटल नेचर का पैसा सरकार के पास में आ रहा है तो या तो बोले एसेट्स में रिडक्शन होगा और या तो फिर लाइबिलिटीज जो है वो क्या हो जाएंगी, बढ़ जाएंगी। गॉट the point? उसे कहते हैं क्या? Capital receipt. एग्जाम्पल सर बोले अगर रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से पैसा उधार के तौर पे लिया और या फिर किसी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग से डिसइन्वेस्टमेंट कर दिया। Example LIC. सर एलआईसी में 100% शेयर्स जो थे वो सरकार के पास में थे और अभी कुछ दिन पहले उसका आईपीओ आया था और 5% शेयर्स जो है वो आम जनता को दे दिया। अरे 5% दिए, लेकिन वो कितने हजार करोड़ के थे? 20,000 करोड़ रुपए के शेयर्स दे दिए। एलआईसी कंपनी के 20,000 करोड़ रुपीस के जो शेयर्स थे ना, वो बोले कहां दे दिए गए?
समझा? तो ये क्या होगा? डिसइन्वेस्टमेंट। इसमें पैसा आया सरकार के पास में, लेकिन एलआईसी कंपनी में पांच परसेंट का कंट्रोल जो था वो चला गया। समझ में आई मेरी बात? दूसरी बात सर बोले लोन लिया होगा, अरे सर उधार क्रिएट हो गया सर, बर्डन क्रिएट हो गया कंपनी, सॉरी कंट्री के ऊपर या सरकार के ऊपर, ये समझा? बोले ठीक है भैया, बहुत ही बढ़िया। चलिए सर बोले अगर मैं रेवेन्यू रिसिप्ट की बात करूं ना, ये अगेन दो टाइप का हो सकता है। कौन सा कौन सा? एक जो होता है टैक्स के नाम का और दूसरा जो कि नॉन टैक्स के नाम का होगा। सर नॉन टैक्स के नाम का कौन सा? कोई फीस है तो कोई फाइन है, कोई स्टैंप ड्यूटी है तो कोई रजिस्ट्रेशन की फीस है, और कोई फिर क्या बोलेंगे इसको, डिपार्टमेंट की इनकम। ये समझा सर? ये कौन सा है? ये टैक्स वाला नहीं है ना सर, ये अदर वाला हो गया, ये अदर वाला हो गया। लाइसेंस बनाने की फीस लिया, पासपोर्ट बनाने की फीस लिया, वगैरह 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 वगैरह, राइट। चलिए सर ओके। फिर इसके बाद में अगर मैं बात करता हूं टैक्स रिसिप्ट के बारे में, सर ये दो टाइप का हो सकता है। कौन सा? डायरेक्ट टैक्स, जिसने इनकम कमाई उसी को ही टैक्स पे करना पड़ता है अपने इनकम में से, उसे कहते हैं डायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स <clears throat> सब बोले यहां पे जैसे जीएसटी है, जीएसटी ध्यान से सुनिएगा, कंजम्पशन आप कर रहे हो, गुड्स को परचेज आप कर रहे हो, लेकिन आपसे टैक्स लेके सरकार को पे कौन करके आ रहा है? बेचने वाला बंदा। गॉट द पॉइंट? तो वो जीएसटी आ गया। फिर दूसरा आता है कस्टम ड्यूटी। सर जो एक्सपोर्ट ड्यूटी लगती है, अगर गुड्स को इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट किया उसके ऊपर आपको ड्यूटी पे करना पड़ता है, उसे कहते हैं export duty. It is type of what? Custom duty. और जो गुड्स को इंपोर्ट करने की बात आप करते हो उस पर भी आपको ड्यूटी पे करना पड़ता है, उसे क्या कहा जाएगा? इंपोर्ट ड्यूटी का नाम जो है वो बोले यहां पे सीधा सीधा दे दिया जाएगा। That will be called as what? Import duty. Understood the point? बोल ठीक है साहब, बहुत ही बढ़िया। चलिए तो आई होप कि आपको जो पैसा आता है सरकार के पास में उसका मतलब समझ में आ गया। सेम ऐसे ही अगर मैं उस पैसे की बात करूं जो पैसा बोले सरकार के पास से जाता है, नाम क्या है? एक्सपेंडिचर, खर्चा। गॉट द पॉइंट? दो टाइप का हो सकता है। कौन सा? रेवेन्यू वाला खर्चा जो आपने दिया पर बदले में कुछ आया ही नहीं मेरे भाई, है? या फिर दूसरा सब बोले कैपिटल वाला खर्चा जो आपने दिया लेकिन बदले में आपके पास में क्या आया? एसेट आ गया। सर पहले कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करते हैं। सर हमने पैसे दिए, ठीक है, और एप्पल पर एप्पल का फोन परचेज किया, अपने पास में एसेट आ गए भाई साहब। ये समझ में आया? इसे क्या कहा जाएगा? इसे बोले यहां पे कैपिटल वाला एक्सपेंडिचर जो है वो नाम दे दिया जाएगा। This will be called as what? This will be called as capital वाला एक्सपेंडिचर। अंडरस्टूड द पॉइंट? बोले ठीक है साहब। सर यहां पे या तो एसेट बढ़ेगा और या फिर सर लायबिलिटीज का रिडक्शन हो जाएगा। पहले मैंने किसी से पैसा उधार लिया हुआ था, अभिजीत जायसवाल सर से आठ हजार रुपये उधार लिए हुए थे, जिंदगी भर से ताना मारते हुए आज आठ साल हो गए उनको, मेरे पैसे दे दे, मेरे पैसे, मेरे पैसे दे, मेरे पैसे दे, मेरे पैसे दे। गॉट द पॉइंट? मैंने हाँ आठ हजार रुपये उनको वापस चुका दिए। आज के बाद में बोल पाएंगे क्या? नहीं सर, लाइबिलिटी को पे ऑफ कर दिया। ये समझा? बोले ठीक है साहब। चलिए तो यहां पे ये ध्यान रखिएगा कि रिपेमेंट ऑफ लोन कर दिया है, इन्वेस्टमेंट इन एनी कंपनी किया है या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया होगा, ये सब कैपिटल एक्सपेंडिचर में काउंट हो जाएगा। लेकिन सर बोले खर्चा तो हुआ ना ही तो कोई एसेट आया, ना ही कोई लाइबिलिटीज का रिडक्शन हुआ। जैसे सर बोले सरकार ने क्या किया, पूरे कंट्री में कोविड का वैक्सीन लगवा के दिया, खर्चा हुआ? यस सर। कोई एसेट आया? नहीं सर। सरकार के पास कोई एसेट नहीं आया, लोगों की जान बच गई, लेकिन सरकार के पास में कोई एसेट आया क्या? नहीं सर, नहीं आया सर। ये तो बोले आपने खर्चा कर दिया, लेकिन इससे कुछ मिला क्या? नहीं मिला। या फिर ओल्ड एज का पेंशन पे कर रहे हैं, सब्सिडी पे कर रहे हैं, सरकार के पास कुछ आया क्या? नहीं। कोई लाइबिलिटी कम हुई क्या? नहीं, नहीं हुई। लेकिन अगर मान लीजिए आपने इंटरेस्ट पे कर दिया है ऑन द लोन, हो सरकार ने पैसा उधार लेकर रखा था, उस पर लोन जो लोन का ब्याज जो है वो बोले पे कर दिया, तो क्या लोन का अमाउंट जो है वो कम हो जाएगा क्या? नहीं सर। प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो तो उतना ही रहने वाला है, प्रिंसिपल लाइबिलिटी जो है वो तो उतनी रहने वाली भाई साहब। सीधी बात, नो बकवास। ये समझ में आया क्या मेरे भाई? ये और नो। चलिए भाई साहब, ये देखो, कैन आई हेल्प पूछ रहा है जो करंट अफेयर और बिजनेस इन्वायरमेंट पढ़ा रहे हैं, पढ़ाते हैं, उनका नाम क्या? वाह मेरे भाई वाह, मतलब हमारे जो क्यूटेस्ट सर हैं उनका तुम नाम पूछ रहे हो। क्या बोलूं मैं, क्या बोल, क्या बोलूं मैं मेरे भाई? हाँ चलिए भाई साहब, okay sir, revenue receipts और the transfer payments are the same. Revenue receipt सिर्फ गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करो, जब ट्रांसफर पेमेंट की बात कर रहे थे पूरी इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे थे, समझे? डन। चलिए सर, दिवाली हॉलिडे वो क्या होता है? कौन सी हॉलिडे? दिवाली वो क्या होता है? हैं? What do you mean by Diwali? Diwali का मतलब मुझे पता है, लेकिन ये हॉलिडे क्या होता है भाई साहब? और तुमको शर्म नहीं आ रही दिवाली के दिन तुम होली का दिन मांग रहे हो? ये बहुत गहरा हो गया सर। <laughs> दिवाली के दिन तुम होली का दिन मांग रहे हो, ऐसा थोड़ी होता है। कोई होली नहीं मिलेगी, कोई होली का दिन नहीं मिलेगा आपको। <laughs> चलिए भाई साहब, ओके। रिया शर्मा सर हमारा डाउट भी बता दिया करो। हैं, प्रवीण सर किसी और के डाउट सॉल्व करते रहते हो आप। सर आईपीओ, आईपीओ क्या बेटा? ये, ये मतलब इसमें मैं, इसमें डाउट कहाँ है? मतलब क्या, क्या आप आईपीओ के बारे में जानना चाहते हो, या आईपीओ जो है उसको कौन सा रिसिप्ट बोला जाएगा आप ऐसा जानना चाहते हो कि क्या? मैं इस, मैं ये डाउट, इस डाउट को मैं क्या नाम दूं? सर दिवाली के दिन लाइव क्विज लेना, डन मेरे भाई, तुमने बोला और हमने मान लिया, ठीक है डन।
हम्म, हर्षिता देखो कितनी गंदी गंदी बातें कर रही है। सर संडे के बाद से प्लीज सुबह क्लास लो ना, रात को पटाखे। मैं किसी को कुछ नहीं पटाऊंगा भाई, मेरी शादी हो चुकी है, बहुत सुंदर सी बीवी है मेरी और साथ में बहुत ही क्यूट सा बच्चा भी है मेरा, ठीक है। मैं कोई पटाखे वटाखे नहीं करने वाला ना, ऐ है, मैं किसी को नहीं पटाखे। Come to hell vlog, sir मेरा मैसेज तो इग्नोर कर देते हो, क्यों भाई? तुम में ऐसी, तुमसे ऐसी, ऐसी कौन सी नफरत हो गई हमको जो तुम्हारे मैसेज को इग्नोर कर देंगे, बताओ जरा एक बार। चलिए ओके भाई साहब, आदर्श वाइब्स ने कह दिया सर अब बस पढ़ा भी दो, बोले कहाँ, बोले आप टाइम पास करने लगे। सॉरी सर, सॉरी आदर्श मेरे भाई, हमसे गलती हो गई, क्या करें, हमारे तो मुंह से निकल गई, हम पढ़ाने पे ध्यान देते हैं, माफ़ कर दीजिएगा। सर सप्लाई क्वांटिटेटिव है? नहीं बेटा क्वालिटेटिव है, पर सप्लाई नहीं, लॉ ऑफ सप्लाई की बात अगर आप करोगे वो क्वालिटेटिव है, और इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई की बात अगर आप करोगे तो वो क्वांटिटेटिव है, ठीक है। चलिए ओके भाई साहेब, let us move let us move ahead, बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अगले अगले टॉपिक के बारे में। सर अगला जो टॉपिक आपका यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा छोटा सा टॉपिक, ठीक है, लाख आखिरी वाला पेज। एक काम करते हैं, ये वाले पेज को ना दोबारा से बनाते हैं, क्योंकि अगर बना बना पेज मैं यहाँ पे पढ़ाता हूँ तो बच्चों को समझ में नहीं आता है कई बार, तो इसलिए ये पेज को यहाँ पे अपन बनाते हैं। क्या कहा गया भाई साहब कि देखिए, अगर बोले मैं बजट के बारे में बात करूँ ना, तो बजट जो है, आपने क्या बताया, बजट में दो चीज होती है, क्या? एक तो बोले वो वाला पैसा जो आया, रिसिप्ट जिसका हुआ है, और दूसरा बोले वो वाला पैसा जिसको बोले यहाँ पे क्या किया गया, पेमेंट किया गया, दिया गया, खर्चा। दोनों चीजें बोले इसके अंदर आती है, ठीक है, ठीक है सर। सर इसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपका जो बजट रहेगा ना, ये बोले दो टाइप का हो सकता है। कौन सा सर? बोले एक तो आप नाम दे दीजिएगा इक्विलिब्रियम वाला। इसका मतलब क्या हुआ? मतलब सरकार के पास में जितना पैसा आया है उतना ही पैसा गया, समझा? सरकार ने बोले जितना पैसा यहां पे रिसीव किया, बजटेड रिसिप्ट जितने भी हुए होंगे उतना ही पैसा जो है वो सरकार का क्या हुआ, खर्च हुआ। सरकार ने बोले 100 करोड़ रुपए का खर्चा किया और सरकार के पास में 100 करोड़ रुपए आ गए, तो क्या था? इक्विलिब्रियम सर, खत्म, equilibrium. Got the point sir? ऐसा रियलिटी में किसी भी इकोनॉमी में नहीं होता है और ना ही कभी होगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, लेकिन दूसरा जो पॉइंट यहां पे आता है उसका नाम दिया जाएगा डिसइक्विलिब्रियम। सर इसमें क्या चीज रहेगी सर? डिसइक्विलिब्रियम की बात अगर अपन यहां पे करते हैं ना, इसमें दो चीजें हो सकती है वापस से, कौन सी कौन सी सर? बोले एक तो आपका हो सकता है जिसको नाम दिया जाएगा सरप्लस, ठीक है, एक तो नाम दिया जाएगा सरप्लस और दूसरा सब नाम दिया जाता है डेफिसिट। सर डेफिसिट की मतलब क्या होता है? कमी होना, ठीक है। सरप्लस का मतलब क्या होता है? बहुत है हमारे पास। Got the point. या फिर अगर मैं यहां पे बात करूं, बोले भाई साहब जब बोले budgeted receipt is greater than the budgeted expenditure, हमारे कंट्री में तो ऐसा कभी जिंदगी में हुआ नहीं है। हाँ, दुबई की बात अगर आप करोगे ना, दुबई एक ऐसी कंट्री है जो अपने जनता से टैक्स नहीं लेती भाई साहब। दुबई जो है टैक्स के तौर पे पैसा नहीं लेती। क्यों सर? है बोले हमारे पास में बहुत पैसे वैसे का सोर्स है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दुबई में लोगों से कहा जाता है तुम बस अच्छा करो, गॉट द पॉइंट. और कोई कांड मत करना, सिग्नल मत तोड़ना, गलत साइड में गाड़ी मत चलाना, लॉ को बोले पालन करना, अदरवाइज खर्चे खतरनाक करने पड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए दूसरा बोले भाई साहब यहां पे डेफिसिट हो सकता है। डेफिसिट का मतलब क्या हुआ? बहुत सिंपल तरीके से अगर मैं बात करूंगा तो कहा गया कि जब बोले आपका बजटेड रेवेन्यू जो है वो बहुत ही कम हुआ, ये कम हुआ किससे? सब बोले खर्चे से, मतलब मतलब आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया। डेफिसिट हुआ मतलब कि आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया, राइट। लेकिन इसमें ध्यान दीजिएगा सर, बोले यहां इस चीज को आप नाम दे सकते हैं क्या? बोले फिस्कल डेफिसिट। सर बोले ये फिस्कल डेफिसिट का मतलब क्या हुआ? इसको समझने के लिए पहले एक बार ध्यान रखो, क्या हमने कहा, देखिए भाई साहब आपके बजट के अंदर आपने बताया दो चीजें होती है, कौन सी कौन सी? एक तो बोले होता है खर्चा, एक्सपेंडिचर, बोले हाँ। अच्छा एक्सपेंडिचर बोले दो टाइप का होगा, कौन सा कौन सा? सर बोले एक तो आपका रहेगा रेवेन्यू वाला एक्सपेंडिचर और दूसरा आपका होगा कैपिटल वाला एक्सपेंडिचर। मानते हो ये बात को? बोले हाँ सर। अच्छा दूसरी बात, दूसरा बोले आपका रहेगा रिसिप्ट, ठीक है, लेकिन रिसिप्ट को अपन और ब्रेक कर सकते हैं, कैसे? ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला एक तो बोले आपका हो गया रेवेन्यू वाला रिसिप्ट, राइट, बोले हाँ सर। अच्छा दूसरा सर, दूसरा आपका हो गया नॉन डेप्ट क्रिएटिंग, या फिर एक काम करो, दूसरा बोले आपका यहां पे होगा कौन सा? सर बोले कैपिटल वाला रिसिप्ट। हाँ सर यहां तक तो एकदम इजी है, अपन ये पढ़ चुके पहले, ठीक है। लेकिन ये ध्यान से सर, सरकार के पास में जो ये वाला पैसा आता है ना, ये वाला पैसा दो तरीके का आता है, कौन सा कौन सा? एक आपका रहेगा जिसे कहा जाएगा नॉन डेप्ट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट, ठीक है। और दूसरा जो आपका होता है उसे कहा जाएगा डेप्ट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट। पहला नॉन डेप्ट क्रिएटिंग मतलब सर बोले ऐसा, ध्यान से कहां गया ये रहा, ऐसा पैसा जो कैपिटल नेचर का है लेकिन हमारी सरकार पे कोई उधार क्रिएट नहीं कर रहा है। सर ऐसा कौन सा होगा भाई साहब जो हमने एसेट बेच के कमाया होगा? ये पैसा कौन सा होता है जो सरकार ने एसेट्स बेचकर कमाया है ना? बोले हाँ सर। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देख लो, इंडियन एयरलाइंस को टाटा को बेच दिया, इससे जो पैसा आपका आ रहा है मुझे बताओ क्या इससे आपकी सरकार के ऊपर कोई उधार क्रिएट होगा क्या? जवाब ना है आपका, नहीं होगा। इसे क्या कहा जाएगा? नॉन डेप्ट क्रिएटिंग कैपिटल एसेट का नाम जो दे दीजिए, एनसी नहीं सॉरी, नॉन डेप्ट क्रिएटिंग कैपिटल वाला रिसिप्ट, एनडीसीसीआर। समझा क्या? ये समझा क्या? बोले हाँ सर समझ गया। अच्छा दूसरा देखो भाई साहब, क्या डेप्ट क्रिएटिंग कैपिटल रिसिप्ट में क्या होता है? बोरोइंग, ठीक है, या फिर सीधा सर बोले खर्चों को मैनेज करने के लिए, खर्चों को मैनेज करने के लिए जो उधार लिया होगा उसे क्या कहा जाएगा? उसे बोरिंग का नाम दिया जाएगा भाई साहब, सीधी बात, नो बकवास। ये समझा? बोले ठीक है सर। तो यहां पे गौर फरमाइए भैया, fiscal deficit is equals to total expenditure minus total खर्चा जितना भी हुआ, चाहे वो रेवेन्यू वाला होगा, कैपिटल, जितना भी खर्चा कर दिया, minus revenue receipt plus non debt creating capital वाला रिसिप्ट। अगर ये दो चीजों को आप यहां पे एडजस्ट कर देंगे तो ऐसे केस में जो डिफरेंस आपका आएगा ना उसको कहा जाएगा फिस्कल डेफिसिट। ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, हिंदी में बोल रहा हूं वापस से। सरकार ने साल भर बहुत काम किया और काम करने के लिए सरकार ने रेवेन्यू वाला खर्चा किया और कैपिटल वाला खर्चा किया। कितने का? बोले 100 करोड़ रुपए का। हिंदी में वापस से, सरकार ने साल भर बहुत काम किया, ये काम करने के लिए सरकार ने बहुत सारा रेवेन्यू वाला और कैपिटल वाला खर्चा किया। कितने का? बोले 100 करोड़ का। लेकिन सरकार के पास में जो पैसा आया टैक्स के तौर पे, नॉन टैक्स के तौर पे, ये बोले आया भाई साहब 20 करोड़ रुपए का। और सरकार ने बोले इस साल क्या किया, इंडियन एयरलाइंस को बेच दिया, कितने रुपए में? सर बोले 60 करोड़ रुपए में। अरे वाह, तो मतलब यह हुआ कि सरकार के पास में यहां पे पैसा कितना आ गया? बोले 80 करोड़ रुपए। अरे रे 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 रे, अभी भी यहां पे डिफरेंस दिख रहा है। कितने का डिफरेंस दिख रहा है? बोले 20 करोड़ रुपए का। अरे ये 20 करोड़ रुपए ये क्या है? ये बोले फिस्कल डेफिसिट है, ठीक है। और इस फिस्कल डेफिसिट को पूरा करने के लिए क्या करना पड़ेगा? पैसा सरकार को उधार लेना पड़ेगा। या तो बोले हमारे ही कंट्री के लोगों से पैसा उधार ले लो, मुक्को भैया को बोल लो, मुक्को कौन? अरे अंबानी अपना मोटा भाई है, उसको बोल दो, या वो नया नया लड़का है ना भैया अपना गौतम, अरे गोटी नहीं कह रहा भैया, उसको बोल दो, उससे पैसा उधार ले लो। और या फिर जनता को एक काम करो, जनता को ट्रेजरी बिल इशू कर दो, हैं, जनता को ट्रेजरी बिल इशू कर दो, उससे पैसा उधार ले लो, जनता से ले लो भैया, क्या दिक्कत, अरे अपना ही देश है, दे देंगे हम पैसा उधार। अब 20 करोड़ की तो बात है भैया, ले लो हमसे पैसा उधार, कोई दिक्कत वाली बात। ये समझा के जल्दी बता दो ऐसा, क्या ये फंडा समझ में आ गया क्या? हाँ या ना, सब बता दीजिए। चलिए भाई साहिब, चलिए भाई साहिब, कुछ लड़कों से रिक्वेस्ट है यहाँ पे, एमडी नाम का जो भी बंदा होगा या कोई भी और, ठीक है, कृपया यहाँ पे अपनी लैंग्वेज वगैरह यूज़ करके या अपने शब्दों का इस्तेमाल करके अपने माँ बाप के दिए हुए संस्कारों के बारे में मत बताइए। मतलब सबसे पहली जो छवि आती है ना, वो आपके माँ बाप को लेके आती है कि यार बेचारे संस्कार भी नहीं दे पाए अपने लड़के को, हैं, ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं। मतलब लैंग्वेज देखो ये बंदे की, आप ये बंदे की लैंग्वेज देखो, बुरा लगेगा भाई तुमको, सॉरी माफ़ करना। क्या नाम है इसका, एमडी नाम है, जो कुछ भी नाम है। फालतू बैठी है क्या, सबसे मूड मार रही है, क्या ये फाल, उससे ज़्यादा फालतू तुम लग रहे हो मुझे। मतलब अगर कोई बंदा यहाँ फालतू की बातें कर रहा हो उसको तुम रिप्लाई कर रहे हो, तो what do you think, क्या तुम बहुत बिजी हो, क्या तुम बहुत काम की चीज़ कर रहे हो? I think जितना फालतू सामने वाला बंदा बैठा होगा उससे कहीं ज़्यादा फालतू जो तुम बैठे हो, हैं।
क्या चलना लड़कियों से मूड मार ले रे, क्या है ये? क्या है ये? Which kind of language is this? फिर तो भाई तू जिंदगी भर दिवाली नहीं मना पाएगा। गजब। चलना छपरी पढ़ ले गवार, लड़की को बोल रही है। वाह मेरे यार, गजब आदमी है, माहौल आदमी है भाई तुम जो भी है। चलिए सर, रेवेन्यू रिसिप्ट में डोनेशन ट्रांसफर इनकम भी आएगा क्या सर? यस बेटा, सब कुछ आ जाएगा, लेकिन जो सरकार के पास में आ रहा है उसकी बात करना खाली, ठीक है, और किसी की भी नहीं करना। ओके ओके सर, इसका स्क्रीनशॉट लेना है, ले लो भाई, बिल्कुल ले लो, लो ये लो, take the screenshot of this. बस मेरे को ये बता दो कि फिस्कल डेफिसिट समझ में आ गया ना, ये बता दो बस, बाकी सब छोड़ दो। सर दिवाली के दिन प्लीज दो हजार रुपए रखना क्विज प्राइज, देखना छह हजार प्लस स्टूडेंट्स आएंगे। <laughs> चलिए, खतरनाक class today sir, love you all guys, love you all. Sir ये बीस करोड़ का फिस्कल डेफिसिट कैसे आया प्लीज बता दो। अरे बेटा अभी मैंने क्या बताया, मैं मुजरा कर रहा था कि यहाँ पे खड़े होके, हैं, मतलब हद हो गई। जिसको समझ में नहीं आया please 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 वापस से रिवाइंड करेंगे। सर पीएम केयर फंड किस में आता है? रेवेन्यू रिसिप्ट में, नॉन टैक्स रेवेन्यू रिसिप्ट। सरकार के पास में पैसा आ गया लेकिन उसका हिसाब किताब जो है वो नहीं देना पड़ेगा, इसको कैपिटल रिसिप्ट नहीं कहा जाएगा। प्रशांत चौबे सर मेरा रिप्लाई दो ना सर। मैं नहीं दूंगा, मैं तो नहीं दूंगा। कहाँ है प्रशांत चौबे? मैसेज कहाँ है बेटा तुम्हारा? प्रशांत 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 प्रशांत, बेटा कहाँ कहाँ गया तुम्हारा मैसेज? प्रशांत चौबे सर इसका स्क्रीनशॉट लेना, तो लेना करना, इसका क्या रिप्लाई करूं मेरे भाई? स्क्रीनशॉट लेना है, कर तो दिया इसको जूम, घर पे देके जाऊं। हम्म। Sania Sufi sir your teaching is amazing sir, thank you so much dear, love you too, love you too बेटा। सर इस चैप्टर में जितना चालीसा में दिया उतना ही पढ़ना है, काफी है ना? यस बेटा उतना ही पढ़ना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना है। Sir how to become rich, वाह वाह वाह। चलिए भाई साहब, सर प्लीज मुझे CSCARTINDIA वाले ग्रुप में ऐड करवा दो, मैं गलती से लीव हो गया। वाह नितेश वाह, आपके पास में लिंक होगा ना बेटा, लिंक से ज्वाइन कर लो वापस से। प्राची सैनी सर एग्जीक्यूटिव की रिवीजन कब है? फर्स्ट ऑफ नवंबर से बेटा। चलिए सर आपकी इनकम कितनी? डेढ़ सौ रुपया देगा। ओके भाई साहेब, तो आई होप कि ये फंडा जो है वो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। लेकिन हाँ एक बात और ध्यान दीजिएगा, एक और फंडा होता है जिसको नाम दिया जाता है प्राइमरी डेफिसिट। प्राइमरी डेफिसिट अगर मैं इसको थोड़ा सा फिल्मी लैंग्वेज में नाम दूं ना, पहले मेरे को दे रे बाबा, पहले मेरा देख रे बाबा। प्राइमरी डेफिसिट मतलब, मतलब ये कि भैया जो भी आपका फिस्कल डेफिसिट होगा ना, ठीक है, उसमें से माइनस कर दो इंटरेस्ट पेमेंट, ठीक है, आपको मिल जाएगा क्या? प्राइमरी डेफिसिट। मतलब अरे भैया मेन जो पैसा है वो तो कौन से वाला है, वो तो मेन वाला है ना जो उधार लिया था अपन ने। सर बोले जो पैसा आपको यहां चुकाना होगा उसमें कुछ पैसा ब्याज का तो, ब्याज के तौर पे भी देना पड़ेगा ना, वो ब्याज आप देते रहो देते रहो देते रहो देते रहो, फिर भी जो प्राइमरी डेफिसिट है वो तो उतना ही रहने वाला है, राइट। तो बोले फिस्कल डेफिसिट में से अगर इंटरेस्ट पेमेंट को माइनस कर दिया गया तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, जो प्राइमरी डेफिसिट होगा वो बोले आपको यहाँ पे मिल जाएगा। Understood the point, done. तो इसका फोटो एक बार और ले लो अगर आपको लेने का है तो, and that's it, done for the day. Sir आप मस्त पढ़ाते हो सर, पूरा दिमाग में घुस जाता है। Sir fiscal deficit and financial deficit same है क्या? यस बेटा, इट इज द सेम। चलिए चलिए भाई साहब, ओके भाई साहब, तो रुकते हैं अपन यहीं पर ही, और ये चैप्टर जो है वो आपका होता है यहाँ पे खत्म। और ध्यान रखिएगा मेरे भाई कि कल जो आपका क्लास है वो रहने वाला है, मतलब ऐसा मत बोलेगा कि सर कल हमारी छुट्टी होनी चाहिए सर, क्यों, और धनतेरस सर कपड़े खरीदने जाएंगे। पहली बात तो ये कि माँ बाप जाते हैं शॉपिंग करने के लिए, अपन नहीं जाते, ठीक है, अपने लिए कपड़े खरीद के लाए जाते हैं। स्ट्रिक्टली बोला जाता है दो जोड़ी कपड़े मिलेंगे और ये बोले हम तेरे को लाके दे देंगे, ठीक है। तो भैया अपना जो एग्जाम है वो सर पे आके बैठा हुआ है, अपनी जो दिवाली रहेगी कब मनने वाली है सर, वो मनेगी जब अपना रिजल्ट आएगा। और जब तक कि हमारा एग्जाम हो नहीं जाता भाई साहब, हमने पहले से सोचा हुआ है और हम आगे भी यही करने वाले हैं कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।
चाहे दिवाली हो, चाहे होली हो, चाहे कोई भी और त्यौहार बीच में क्यों ना आ जाए, हमें उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमने कसम खा रखी है कि हमें अपने एग्जाम को अच्छे तरीके से कंप्लीट करने का है। हमें अपना शेड्यूल पहले ही बोला था यार अपन ने, consistency should be maintained. Got the point. अगर मैं ही आपको यहां पे बोला हाँ, ठीक है बेटा एक काम करो दिवाली की छुट्टी ले लो, क्या है कंसिस्टेंसी? गॉट द पॉइंट. तो ऐसा अपन यहाँ पे नहीं करेंगे और प्रॉपरली अपनी क्लास जो है उसको अटेंड करेंगे। और कल आपका क्लास जो है वो नॉर्मल टाइम पे रहने वाला है। मिलते हैं अगले वाली क्लास के अंदर। Till then take care, bye bye and love you all.